नमस्ते बागवान भाइयों, स्वागत है आपका apple farming Maharashtra YouTube channel में। किसान साथियों, ये है katimon mengo जो कि ऑल सीजनेबल है, ऑल टाइम ये फल देता है। और आप देख सकते हैं इस पौधे को दो से ढाई साल हो चुके हैं प्लांटेशन करने के बाद। आप देख सकते हैं इसमें कितने अच्छे से फ्लावरिंग आ रहा है, ये देख लीजिए। आज का डेट है पंद्रह अप्रैल, तो अभी इसमें फ्लावरिंग आ रहा है। तो आप इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ऑफ सीजनेबल वैरायटी है और साल में तीन बार इसमें फ्लावरिंग आता है, फ्रूटिंग आता है। ये देख लीजिए। और इस तरह से इसका फ्रूट होता है किसान साथियों। मैं आपको बड़ा फ्रूट भी दिखाता हूँ। कुछ पौधों में जो है तो मेच्योर फ्रूट हो चुका है बड़ा बड़ा, और कुछ पौधों में अभी फ्लावरिंग भी चल रही है। ये देख लीजिए, इसका फ्लावर का जो लेंथ होता है ये देख लीजिए कितना लंबा होता है, ये देख लीजिए। इस ये देखिए, ये भी पौधा है। सभी पौधों में आपको दिख रहा होगा कि किस तरह से जो है इसमें फ्लावरिंग लगा हुआ है। ये देख लीजिए, अभी ये फ्रूट लग जाएगा, इसके बाद में और इसमें फ्लावरिंग, सेकंड फ्लावरिंग और आएगा। ऐसे ही ये कंटिन्यू चलता रहेगा। ये देख सकते हैं आप कितने अच्छे से फ्लावरिंग आ रहा है और इसमें फ्रूट भी लग रहा है। देख लीजिए यहाँ पर कितना फ्रूट, ये देखिए छोटा-छोटा फ्रूट जो है तो ये देख लीजिए कितना छोटा-छोटा फ्रूट लग रहा है। ये देख लीजिए कितना छोटा-छोटा फ्रूट लगा है। तो आप इस वैरायटी को लगा करके अच्छी खासी आमदनी कर सकते हैं किसान साथियों, क्योंकि ऑफ सीज़न में मार्केट में mengo नहीं होता है तो इसका रेट अच्छा मिल जाता है। अगर आपको katimon mengo का प्लांटेशन करना है तो हमारे पास इसका ओरिजिनल प्लांट है, जल्द से जल्द आप अपने पौधे की बुकिंग करा सकते हैं। जून में आपको पौधे मिल जाएँगे। आपको फ्रूट भी दिखाना है, मैं आपको फ्रूट दिखाता हूँ किस तरह से होता है। अभी इसमें फ्लावरिंग चल रहा है। दूसरे पौधे में जो है तो फ्रूट भी लगा हुआ है, बड़ा वाला, वो दिखाता हूँ मैं आपको। ये देख लीजिए किसान साथियों, इसमें किस तरह से फ्रूट लगा हुआ है। ये भी मात्र ढाई साल का ही पौधा है। ये देख लीजिए, ये है katimon mengo, ये बड़ा फ्रूट है। देख लीजिए इस पौधे में, ये देख लीजिए दो, और यहाँ पर देख लीजिए आप कितना सारा फ्रूट लगा हुआ है। देख लीजिए, ये देख लीजिए, लगभग पाँच फ्रूट एक ही जगह में लगा हुआ है। ये है ऑल टाइम katimon mengo, जिसमें कि आप देख सकते हैं मैच्योर फ्रूट भी है। और ये देख लीजिए फ्लावरिंग भी आया हुआ था। ये देख लीजिए छोटा वाला फ्रूट भी है, देख लीजिए कितना छोटा फ्रूट है। और ये फ्लावरिंग भी अभी कहीं कहीं पर हो रही है। तो इस तरह से जो है फ्रूट, इनमें फ्रूट लगता है। किसान साथियों, आपको अगर कमर्शियली खेती करना है तो आप इस वैरायटी का अवश्य चयन कीजिए, क्योंकि ये जो mengo होता है इसका साइज़ भी अच्छा होता है। अभी तो छोटा-छोटा फ्रूट है, मीडियम साइज़ का है। देख लीजिए ये इसका जो है तो लंबा होता है फ्रूट और खाने में बहुत मीठा होता है। तो कच्चा भी मीठा होता है, पके पका हुआ भी मीठा होता है। तो आशा करते हैं किसान साथियों आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर अवश्य करें, और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले। धन्यवाद।